नमस्कार बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम कक्षा दस गणित का जो चैप्टर नंबर वन है, वास्तविक संख्या यानी Real Number, और इस चैप्टर का, इस पूरे चैप्टर का जो बेसिक है वो इस वीडियो में हम कंप्लीट करने वाले हैं। यदि आपने बेसिक अच्छे से तैयार कर लिया तो इस चैप्टर में जितने भी एक्सरसाइज हैं, यानी टोटल आपके चार एक्सरसाइज हैं, one point one, one point two, one point three, one point four, तो जितने भी उसमें क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस आप आराम से बना पाएंगे यदि आपने बेसिक है वो अच्छे से तैयार कर लिया। तो वीडियो को पूरा देखना है और इस वीडियो में मैं आपको चैप्टर नंबर वन वास्तविक संख्या Real Number का पूरा बेसिक है वो अच्छे से समझाने वाला हूं, ताकि आप पूरे जो क्वेश्चंस है इस चैप्टर के जितने भी एग्जाम्पल हैं वो आराम से बना पाएँ। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें, सबसे पहले है आपके प्राकृत संख्या। अब देखिए प्राकृत संख्या है उसको हम इंग्लिश में री जो नेचुरल नंबर है वो कहते हैं। प्राकृत संख्या को इंग्लिश में क्या कहते हैं? नेचुरल नंबर। अब नेचुरल नंबर है, प्राकृत संख्या है, तो इसको कैपिटल एन से हम दर्शाते हैं। और प्राकृत संख्या क्या होती है? जो एक से स्टार्ट होती है, यानी एक से शुरू होती है, एक और एक के बाद दो, तीन, चार, पाँच, छः, और ये संख्याएं कहाँ तक चलती हैं? अनंत तक चलती हैं। यानी वे संख्याएं जो एक से शुरू होती हैं और अनंत तक चलती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? प्राकृत संख्याएं कहते हैं। ओके, अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद में सेकंड है आपकी पूर्ण संख्याएं। अब पूर्ण संख्याएं हैं उनको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? होल नंबर कहते हैं, और इसको हम कैपिटल डब्लू से दर्शाते हैं। यानी जो पूर्ण संख्याएं होती हैं उनको हम कैपिटल डब्लू से दर्शाते हैं। और ये संख्याएं हैं एक, दो और तीन, चार, पाँच, छः, और ये अनंत तक चलती हैं। यानी पूर्ण संख्याएं, यानी जो पूर्ण संख्याएं हैं उनकी जो सही परिभाषा है वो हमें क्या लिखनी है कि जो पूर्ण संख्याएं होती हैं यदि प्राकृत संख्याओं में, यानी इनमें प्राकृत संख्याएं भी हैं, यदि प्राकृत संख्याओं में हम जीरो को भी शामिल कर दें तो वे क्या बन जाती हैं? पूर्ण संख्याएं बन जाती हैं। यानी पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं? जो जीरो से शुरू होती हैं और अनंत तक चलती हैं, यानी जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और उसके बाद में कहाँ तक चलती हैं? अनंत तक चलती हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं? पूर्ण संख्याएं कहते हैं। और उसके बाद में तीन नंबर पर है आपके पूर्णांक संख्याएं। अब पूर्णांक संख्याएं हैं उनको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? इंटीजर नंबर कहते हैं। अब इंटीजर नंबर हैं जो पूर्णांक संख्याएं हैं उसको हम कैपिटल जेड से दर्शाते हैं, कैपिटल जेड से हम इसको दर्शाते हैं। और ये जो संख्याएं हैं, अब जो पूर्णांक संख्याएं हैं, पूर्णांक संख्या की अगर हम बात करें तो पूर्णांक संख्या में सबसे पहले देखिए जीरो आता है। क्या आता है? जीरो। और जीरो से पहले वाली जो संख्याएं हैं वो आपको पता है ऋणात्मक होती हैं। तो ये जो संख्याएं हैं ये क्या हैं? ऋणात्मक है। तो हम इनको कह सकते हैं ऋणात्मक पूर्णांक कह सकते हैं। क्या कहते, क्या कह सकते हैं? ऋणात्मक पूर्णांक कह सकते हैं।
यानी नेगेटिव इंटीजर हम इसको कह सकते हैं। और जीरो के बाद वाली जो संख्याएं हैं ये सारी संख्याएं आपके प्लस की हैं। ओके, तो इनको हम क्या कह सकते हैं, धनात्मक पूर्णांक कह सकते हैं, यानी पॉजिटिव इंटीजर हम इसको कह सकते हैं। तो जीरो के बाद वाली जो संख्याएं हैं, जीरो के दाईं वाली जो संख्याएं हैं वो हैं धनात्मक पूर्णांक, और जीरो के बाएं वाली जो संख्याएं हैं उनको हम ऋणात्मक पूर्णांक कहते हैं। यानी जिसमें जीरो भी हो, जिसमें माइनस के नंबर भी हो और प्लस के नंबर भी हो, उनको हम क्या कहते हैं। अब ये देखिए जीरो से बाईं तरफ यानी माइनस का एक, माइनस का दो, माइनस का तीन, माइनस का चार, माइनस का पाँच, माइनस का छः, और ये कहाँ तक चलती है, अनंत तक चलती हैं। अगर हम दाईं सर दाईं तरफ की बात करें तो जीरो, उसके बाद में प्लस का one, two, three, four, five, six, seven, और ये भी कहाँ तक चलती हैं, अनंत संख्या, अनंत तक चलती हैं। तो ये जो समूह है इसको हम क्या कहते हैं, पूर्णांक संख्याएं कहते हैं, यानी इंटीजर नंबर हम इसको कहते हैं। ओके, उसके बाद में है आपके परिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याएं, अब परिमेय संख्याएं हैं, इसको हम इंग्लिश में रेशनल नंबर कहते हैं। क्या कहते हैं, रेशनल नंबर, और इसको हम कैपिटल क्यू से इसको दर्शाते हैं। और यहाँ पर जो परिमेय संख्याएं हैं, जो रेशनल नंबर हैं, उसकी डेफिनेशन क्या होगी, यानी परिमेय संख्याएं किसे कहते हैं, वे संख्याएं जिसको हम p बटे क्यू के रूप में लिखते हैं, वे संख्याएं जिसको हम p बटे क्यू के रूप में लिखते हैं उसे हम क्या कहते हैं, परिमेय संख्याएं कहते हैं। अब यहाँ पर p और q, P और Q क्या है, एक इंटीजर है, एक पूर्णांक है। ओके, और Q not equal, यहाँ यानी यहाँ पर जो नीचे Q लिखा हुआ है इसकी जगह हम जीरो नहीं मान सकते हैं, इसलिए ये लिखा हुआ है Q not equal zero. P की जगह हम जीरो रख सकते हैं, लेकिन Q की जगह कभी भी जीरो नहीं रखा जाएगा। ओके, तो उसे हम क्या कहते हैं, परिमेय संख्याएं कहते हैं। जैसे कोई भी पूर्णांक ले सकते हैं हम P की जगह, जैसे मैंने ले लिया दो, ओके, और बट्टे में Q की जगह हमने कोई पूर्णांक ले लिया सात, तो ये एक परिमेय संख्या हो गई, यानी दो बटे सात। ओके, उसके बाद में एक पूर्णांक ले लिया मैंने माइनस का दो और एक पूर्णांक ले लिया मैंने प्लस का चार, तो ये भी क्या है, एक परिमेय संख्या है। और यहाँ पर है जीरो बटे चार, यानी P की जगह हम जीरो रख सकते हैं और Q की जगह हम जीरो नहीं रख सकते हैं। तो P की जगह हमने जीरो रखा है और Q की जगह हमने चार रखा है, तो ये भी एक क्या है, परिमेय संख्या है। अगर रूट के अंदर रूट के अंदर एक ऐसी संख्या जिसका वर्गमूल हम आराम से निकाल सकते हैं तो वो भी एक परिमेय संख्या होगी। जैसे रूट सोलह है तो रूट सोलह का वर्गमूल हम आराम से निकाल सकते हैं, कितना आएगा, चार आएगा। और इसके बट्टे में यानी चार को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं चार बट्टे एक, यानी जिसके यहाँ पर क्यू की जगह कोई नंबर नहीं है तो हमने वन इसको ले लिया है, तो चार बट्टे एक, ये भी एक परिमेय संख्या है। ओके, तो इस प्रकार से ये परिमेय संख्याएं हैं जिसको हम p बट्टा q के रूप में लिख सकते हैं, लेकिन q की जगह हम जीरो है वो कभी भी नहीं रख सकते। ओके, और उसके बाद में है आपके अपरिमेय संख्याएँ। अब अपरिमेय संख्याएँ हैं, अपरिमेय संख्याएँ हैं, इसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, इरेशनल नंबर कहते हैं। और इसको हम किससे दर्शाते हैं, क्यू, और इसके पावर में क्या लगा हुआ है, यहाँ पर सी लगा हुआ है, तो इसको हम इससे दर्शाते हैं। अब अपरिमेय संख्याएँ क्या होती हैं, जिसे हम पी बट्टा क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं, यानी ऐसी संख्याएँ, ऐसी संख्याएँ जिसको हम पी बट्टा क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं उसे हम क्या कहते हैं, अपरिमेय संख्याएँ कहते हैं। जैसे अंडरूट तीन, अब देखिए अंडरूट तीन है, अंडरूट पाँच है, अंडरूट सात है और एक आपने पढ़ा होगा पाई। ओके, यानी पाई का जो मान है वो निश्चित नहीं होता है। तो ये सब क्या है, ये सब अपरिमेय संख्याएँ होती हैं। तो इस प्रकार से अपरिमेय संख्याएँ हैं जो इरेशनल नंबर हैं वो क्या होती हैं, ऐसी संख्याएँ जिसको हम पी बट्टे क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं उसे हम क्या कहते हैं, अपरिमेय संख्याएँ कहते हैं। उसके बाद में है आपके वास्तविक संख्याएँ। तो आपका जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर वन है कक्षा दस गणित का, वो आपकी वास्तविक संख्या यानी चैप्टर का नाम आपकी वास्तविक संख्या है। और इसको हम जितने भी आगे जो क्वेश्चंस करेंगे, जो एग्जाम्पल्स करेंगे, जो जब इनको हम सोल्व करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि वास्तविक संख्याएँ क्या होती हैं, यानी Real number क्या होती हैं। तो वास्तविक संख्याएँ हैं, Real number, इसको इंग्लिश में Real number कहते हैं और इसको हम कैपिटल आर से दर्शाते हैं। यानी परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्याओं का जो समूह होता है, जो ग्रुप होता है, उसे हम क्या कहते हैं, वास्तविक संख्या कहते हैं, यानी Real number कहते हैं। और उसके बाद में है आपके यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका। अब यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका क्या होता है, तो सबसे पहले हम बात करें प्रमेयिका की। तो प्रमेयिका क्या होता है, एक कथन होता है, यानी एक सिद्ध किया हुआ कथन होता है जिसे हम किसी अन्य चीज को सिद्ध करने में प्रयुक्त करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, प्रमेयिका कहते हैं। और इसका एक फॉर्मूला होता है आपके भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल। अगर हम इस चीज को किसी एग्जाम्पल की अकॉर्डिंग समझें तो अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। मान लीजिए हमारे पास कोई दो पूर्णांक है, एक पूर्णांक है हमारे पास बारह और दूसरा पूर्णांक है हमारे पास, दूसरा पूर्णांक है हमारे पास पाँच। ओके, यानी पाँच से बड़ा है बारह, तो इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। ओके, अब देखिए पाँच को जब हम बारह से डिवाइड करते हैं, पाँच को जब हम बारह से डिवाइड करते हैं तो इसमें बारह है वो बड़ा है, तो इसको हम यहाँ पर रखेंगे और छोटा नंबर क्या है हमारे पास पाँच, दूसरा पूर्णांक है हमारे पास पाँच, तो उसे हम यहाँ पर रखेंगे। अब इसको हम डिवाइड करेंगे तो ये आपके डिवाइड होगा दो बार। ओके, और यहाँ पर जब इसको हम घटाएंगे तो जो शेषफल है वो कितना बचेगा, दो बचेगा। यानी हम इसको क्या कहते हैं, इसको हम भाज्य कहते हैं। क्या कहते हैं, भाज्य। और भाज्य को हम किससे दर्शाते हैं, ए से दर्शाते हैं। और ये हमारे पास क्या है, भागफल। और भागफल को किससे दर्शाते हैं, हम क्यू से दर्शाते हैं। और ये हमारे पास है भाजक।
तो भाजक को हम किससे दर्शाते हैं? भाजक को हम दर्शाते हैं बी से। और यहाँ पर हमारा जो दो है ये है हमारे पास शेषफल। शेषफल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? रिमाइंडर कहते हैं। तो इसको हम किससे दर्शाएंगे? आर से दर्शाएंगे। अब इसका एक संबंध हो गया और संबंध के लिए अकॉर्डिंग ये फॉर्मूला बना है, यानी भाज्य बराबर भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल। तो भाज्य को हम किससे दर्शाते हैं? ए से, और भाजक को बी से, और भागफल को क्यू से, और शेषफल को आर से। तो ये सूत्र आपका बन चुका है ए बराबर B Q plus R. Okay, अब उसके बाद में है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम। काफ़ी बार इसकी जो डेफिनेशन है वो आपके एग्जाम में पूछी जा चुकी है कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम क्या है। तो कोई भी दो धनात्मक पूर्णांक, दो धनात्मक पूर्णांकों का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए, एचसीएफ का मतलब क्या होता है? आपके हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी महत्तम समापवर्तक। तो कोई भी दो धनात्मक पूर्णांकों का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए जो विधि हम प्रयुक्त करते हैं, जो विधि, जो मेथड हम लगाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम कहते हैं। और यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम है, इसका दूसरा नाम होता है कलन विधि। ये आपको जरूर ध्यान रखना है। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का दूसरा नाम क्या होता है आपके? कलन विधि। काफी बार एग्जाम में ये पूछा जा चुका है शॉर्ट क्वेश्चन में कि कलन विधि क्या है या यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम क्या है। तो ये आपके पूरे चैप्टर का यानी कक्षा दस गणित चैप्टर नंबर वन आपकी वास्तविक संख्या का पूरा बेसिक है। यदि आपने ये बेसिक अच्छे से तैयार कर लिया तो आगे के जितने भी आपके एक्सरसाइज हैं और उसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं, जितने भी आपके एग्जाम्पल हैं, वो आपको आराम से समझ में आ जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि आगे की जितने भी क्लास आपकी गणित की हो, साइंस की हो, इंग्लिश की हो, वो आपसे मिस ना हो।